आज कच्छा आठ के समझ छाठ चात्राओं का बहुत बहुत स्वाड़त है आज कच्छा आठ इंग्रीज ग्रामर चैप्टर टॉन्टी थ्री ते इसमा चैप्टर हाउ पर्जेंट पार्टीशिपुल आर मेड़् पर्जेंट पार्टीशिपुल कैसे बनाया जाता है इसी के विशाय में हम और आप आज अध्यान करेंगे दिखेंगे स्टूडेक मेरे पिछले आनलाइन क्लास में आप लोगों ने चैप्टर बाईस टॉन्टी टू बाईसमा चैप्टर आप लोगों ने पढ़ा था यूज आप प्रिपोजीशन यानि प्रिपोजीशन का प्रियोग आज हमें और आपको आपके इंग्रिस ग्रामर चैप्टर 23 ते इसमा चैप्टर पढ़ना है हाउ परजेंट पार्टीशिपुल आज मेरे परजेंट पार्टीशिपुल कैसे बनाया जाता है इसी के संबंद में हमें और आपको आज पढ़ना है बीरी स्टुडेंट परजेट पार्टिसिपल का हिंदी होता है वर्तमान कालिक क्रीदन वर्तमान कालिक वर्तमान कालिक क्रीदन वर्तमान कालिक क्रीदन या क्रीदनत कहा जाता है हिंदी वर्तमान कालिक क्रीदन देशिट परजेट पार्टिसिपल कैसे बनाया जाता है तो गिरिया के फर्स्ट फार्म में पर्जेंट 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 पर स्लीप में सोता है सोना अब अगर इसमें स्लीप किरिया की फर्स्ट फार्म है अब इसमें अगर हम आई एन जी जोड़ दिया तो हो जाएगा स्लीपिंग अब यह हो गया पर्जिंट पार्टिसिपल फार्म लूप है इसमें अगर हमने आई एन जी जोड़ दिया तो हो गया लूपिंग उसी तरह से ले है इसमें अगर हमने आई एन जी जोड़ दिया तो हो गया प्लेइंग तो इस तरह से रूल क्या है कि किरिया के पर्जेंट फार्म में अथवा किरिया के फर्जेंट फार्म में आई एन जी जोड़ देने से पर्जेंट पार्टिसिपल बनता है अंगरेजी भासा में पर्जेंट पार्टिसिपल का प्रियोग कहां कहां किया जाता है आईए इस बिंद पे चर्जा करें आई देखें समझ में आ गई होगी बार किरिया के फर्स्ट फार्म में ING जोड़ देने से present participle बनता है कोई भी किरिया हो वो है? ING जोड़ दिजी going हो गया present participle फार्म हो गया cut है? ING आपने जोड़ दिया cutting हो गया eat है? ING जोड़ेंगे eating हो गया move है? ING जोड़ दिजी moving हो गया watch है? ING जोड़ दिये watching हो गया eat है? sleep है? go है? जितनी भी फर्स्ट फार्म की किरिया है उन किरिया है किरिया के फर्स्ट फार्म में ING जोड़ देने से present participle बन जाता है आए हम present participle का यूज कहा कहा करते हैं तो टेस आप लोगों ने पढ़ा present continuous में हम किरिया के present participle का यूज करते हैं जैसे बच्चे खाना खा रहे यह है present continuous तो present participle का यूज परजेंट कांटिनिवस ट्रेंज में किया जाता है देखिए इट है ING जोड़ दीजिए इटिंग फूड हो गया present continuous में present participle का यूज किया जाता है उसके बाद past continuous में भी क्रिया एपर्जेट participle फार्म का यूज किया जाता है जैसे संजना गीत का रही रहा था रहे थे रहे थी पार्ट कांटिनिवस है तो इसमें भी हम पर्जेट participle का यूज करते है संजना वाज sing है देखिए फिरिया की फार्ट फार्म इसी में ING जोड़ देंगे तो singing हो जाएगा singing ए song तो present continuous में present participle का यूज हूगा फिर past continuous में present participle का यूज हूगा उसके बाद आएए future continuous में भी present participle का यूज होगा जैसे सोनम पढ़ रही होगी सोनम पढ़ रही होगी देखिए रहा होगा रहे होगे रही होगी future continuous की पहचान है तो सोनम पढ़ रही होगी सोनम will be read माने होता है पढ़ना अब read में ING लगा दिए सोनम पढ़ रही होगी तो present participle का यूज present continuous में किया गया past continuous में किया गया future continuous में किया गया अब उसके बाद आएए present participle का यूज present perfect continuous में भी किया जाता है जैसे से दो बजे से जंगल में भूम रहे हैं से दो बजे से जंगल में भूम रहे हैं रहा रहे हैं रही आए और वीक में टाइम आए तो यह present perfect continuous का सिंबल है तो lions have been wandering in the in the forest since two o'clock lions have been wandering in the forest since two o'clock लेखर सनी वार्से कहानी लेखर लेखर सनी वार्से कहानी लिखरा था past perfect continuous की पाचान क्या है कि वार्ट प्यंत में रहा था रहे थे रही थी आएगा और इसमें टाइम आएगा देखे टाइम भी आएगा रहा था रहे थी रही थी आया इसका मरला भी आप पर्टेक्ट कांटिनी मस्ट है तो दा राइटर हैड बीन यह कि राइट माने लिखना होता है इसी में आएँजी जोड दी यह राइटिंग यह होगे आखका पर्जेंट पार्टीसिपल दा राइटर हैड बीन राइटिंग ए इस्टोरी जिसी टाइम है तो सिन्स लगता है सिन्स सैटर गे तो इसका मरला पर्जेंट पर्फेक्ट कांटिनी मस्ट में भी पर्जेंट पार्टीसिपल का यूज होगा और पास्ट पर्फेक्ट कांटिनी मस्ट में भी अब future pocket country must change में भी present participle का यूज होता है पार example मैं दो बजे से आगरा जा रहा होंगा मैं दो बजे से आगरा जा रहा होंगा यानि वाकिर क्यांति में रहा होंगा रहा होंगी यहीं होंगी और बीच में टाइम आये तो वह प्यूचर पर्पेक्ट कांटी निमस की पहचान है तो आई सैल है सैल कर दो यह प्यूचर में लिए इसल आगरार श्यूचर इसला फिसला आगरा श्यूचरे कांटी में लिए तो यह प्यूचर जाएल बागरार श्यूचर टो लो ओुटराओ तो future perfect continuous में भी present participle का यूज होता है तो dear student इस तरह से आप लोगों ने present participle का यूज कहां कहां हुआ present continuous में, past continuous में, future continuous में, present perfect continuous में, past perfect continuous में और future perfect continuous में present participle का यूज होता है अब आये present participle कैसे बनाया जाता है how present participle are made present participle कैसे बनाये जाते हैं देखिए, एक स्वर ध्वनी तथा एक या एक से अधिक ब्यांजन ध्वनियों की एक इकाई वाले क्रिया जिसमें किवल एक वाविल हो तथा जिसके अंत में एक कांसोनेंट हो उसमें ing लगाने से अंतिम वाला जो कांसोनेंट होता है वह डबुल हो जाता है यैसे देखिए, कोई एक सब्द है उसके, उस सब्द का समापन कांसोनेंट से हो, एक कांसोनेंट से और इसके पहले कोई वाविल हो इसमें जब हम ing जोडते हैं तो लास्ट वाला ये जो कांसोनेंट है वह डबल हो जाता है दो लिखना पड़ता जैसे ब, इ, जी है अब ing जोड़ेंगे तो ये जी डबल हो जाएगा यानि ऐसा वर्ग जिसका समापन सिंगल कांसोनेंट से हो और उस सिंगल कांसोनेंट के पहले एक वाविल हो तो ing जोडते समय ये लास्ट वाला वाविल डबल हो जाता है जैसे बेग है fit ing जोड़ेंगे तो ये टी हो जाएगा double fitting तो इस तरह से ऐसा कोई वर्ग जिसका समापन एक कांसोनेंट से हो और उस एक कांसोनेंट के पहले कोई एक वाविल हो तो उस वर्ग के लास्ट वाला जो कांसोनेंट है वह डबल हो जाता है दो या तीन सेलबल वाली क्रिया जिसके अंत में केवल एक कांसोनेंट हो और उसे पहले केवल एक स्वर हो और उस क्रिया के अंतिम सेलबल पर stress यानि बलाग हात होता हो तो ing लगाने से पहले उसके अंतिम कांसोनेंट भी double हो जाते है प्रीफर धन ing प्रीफर धन ing प्रीफर धन ing तो यह डबल हो जाएगा प्रीफर धनि यह डूसरा लूल है तीसरे में आईए जिस क्रिया के अंत में एक अल हो शुपोज दैट किसी क्रिया के अंत में एक अल हो और उसके पहले केवल एक बादिल हो तो उस क्रिया के अंतिम अल को डबल करके ing लगाया जाता है पार इंजामपल मॉडल अब इसमें अगर आई एल जी लगाएंगे एक एल है तो यह हो जाएगा डबूल M O D E W L I एल जी बॉडल है फुल फिल भन आई एल जी अगर जोडते हैं तो यह हो जाएगा यह लगाबूल फुल फिलिंग तो इस तरह से अंत में एक एल है और उसके पहले कांसोनेंट है तो वह डबूल हो जाएगा जिस क्रिया के अंत में केवल एक E हो suppose that किसी क्रिया के अंत में केवल एक E हो और उसके पहले केवल एक consonant हो तो उसके करिया के अंत में जब हम I.N.G जोड़ते हैं तो E हट जाता है For example Dance कोई ऐसा करिया हो जिसके अंत में E हो और उसके पहले consonant हो तो जब हम in-g जोड़ते हैं तो यह E हट जाता है dancing हो जाएगा like l-i-k-e धन ing तो यह e हट जाएगा liking love है loving तो यह चवथारूल हुगा आगे चलते हैं अब आईए आगे देखते हैं यद किसी क्रिया का समापन i-e से हो अगर किसी क्रिया का समापन i-e से हो और उसमें हमें ing लगाना हो तो इस i-e को हम y में convert कर देते हैं जैसे t-i-e तो आईए माने बादना होता है अब इसमें अगर हम ing लगाते हैं तो यह i और e हो जाएगा y अब फिर ing जोड़ देगे जिस क्रिया का समापन i-e से हो और उसमें अगर हमें ing जोड़ना हो तो i-e के जगह हम y लिखेंगे तो ty हो गया तब जाके हम ing जोड़ेंगे जैसे die अब इसमें ing जोड़ते हैं तो i-e के जगह y हो जाएगा d-y-ing ly-lie li-e तो i-e के जगह y लिख देंगे हो जाएगा ly-ing बागी cs के रियाओं के साथ प्राया ing ही लगाया जाता है तो dear students इस तरह से how पन्येक्ट पार्टिस्पुल आर्मेड चैप्टर 23 फार क्लास 8 ओवर्ण हुगा I hope कि आप लोगों को यह चैप्टर भली भान समझ में आया होगा किन्चित कारणों से अगर कहीं भी कोई असुनिधा मसूस हो समझने में तो आप नियसंदे कांटेक्ट करिएगा WhatsApp ग्रूप में अपनी समस्या सेंड करिएगा हर संभव प्रियास दिया जाएगा आपको संतोष्ट कर लेका Thank you